लोकसभा चुनाव 2024 के आने से पहले उत्तर प्रदेश की सियासत में किसी न किसी वजह से खलबली मची हुई है। विपक्षी दल लगातार कोई न कोई मुद्दा उठाकर भाजपा सरकार को घेरने की कोशिश में लगा रहता है। इसी तरह का एक मामला अलीगढ़ से सामने आया है, जिसमें सपा प्रमुख अखिलेश के एक ट्वीट ने हड़कंप मचा दिया है। तो वहीं इस मामले के वायरल होते ही पुलिस ने आनन फानन में आरोपी के खिलाफ मामला भी दर्ज कर लिया है और उसे गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि सपा प्रमुख Akhilesh Yadav ने अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट से एक फोटो ट्वीट की है, जिसमें एक परिवार दिखाई दे रहा है और एक शख्स अपने बेटे को बेचने के लिए गले में तख्ती लटका कर बैठा हुआ है। अखिलेश ने इस फोटो पर ट्वीट करते हुए भाजपा पर सीधा निशाना साधा है और उन्होंने ये लिखा है कि ये है भाजपा का अमृतकाल, जब एक पिता अपने पुत्र को बेचने के लिए गले में तख्ती लटकाकर बिलखने को मजबूर है। इससे पहले कि ये तस्वीर दुनिया भर में फैल जाए और प्रदेश के साथ साथ देश की छवि संपूर्ण विश्व में धूमिल करे, कोई तो सरकार को जगाए। इस तस्वीर के सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद ही पुलिस भी मामले की जांच में जुट गई है। तो वही खबर सामने आई है कि अपने बेटे को बेचने के लिए बीच सड़क पर बैठे हुए पिता को सूदखोर ने रुपए ना लौटाने पर जान से मारने की धमकी दी थी। इस मामले की जांच के सामने आने के बाद ही पुलिस ने आरोपी के विरुद्ध मुकदमा पंजीकृत कर उसे गिरफ्तार कर लिया है। क्या है पूरा मामला, इसकी पूरी जानकारी हम आपको बताते हैं। अलीगढ़ के महुआ खेड़ा क्षेत्र के निहार मीरा स्कूल के पास रहने वाले राजकुमार ई रिक्शा चलाकर अपने परिवार का पालन पोषण करते हैं। उन्होंने मीडिया को जानकारी दी कि उसने जमीन खरीदने के लिए सूर्य बिहार निवासी अपने रिश्तेदार चंद्रपाल से पचास हजार रुपए उधार लिए थे। राजकुमार ने आरोप लगाया कि अपने रुपए निकलवाने के लिए उसकी जमीन के कागजों को बैंक में रखवाकर लोन स्वीकृत करा दिया। राजकुमार ने बताया कि उसने अपने रिश्तेदार को थोड़ा-थोड़ा रुपए लौटाने का वादा भी किया था, लेकिन 21 अक्टूबर को आरोपी ने उसका ई रिक्शा छीन लिया और उसे जान से मारने की धमकी दे डाली। राजकुमार ने पुलिस पर भी आरोप लगाया और बताया कि उसने इस संबंध में थाने में भी शिकायत की थी, लेकिन आरोपी के खिलाफ कोई भी कार्रवाई नहीं की गई। इसी के बाद वह निराश होकर अपने बेटे को बेचने के लिए निकल पड़ा, क्योंकि उसके पास लौटाने के लिए रुपए नहीं है। बता दें कि गुरुवार को राजकुमार अपनी पत्नी व बच्चों के साथ कंपनी बाग चौराहे पर बैठ गए थे और गले में तख्ती लटकाए हुए थे, जिस पर लिखा था कि मेरा बेटा बिकाऊ है, मुझे बेटा बेचना है। उन्होंने रोते हुए मीडिया से कहा कि मैं चाहता हूं कि मेरा बेटा 6 से 8 लाख रुपए में कोई खरीद ले तो मैं सूदखोर को पैसा लौटा दूं। बता दें कि तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद ही पुलिस राजकुमार को थाने ले आई थी और फिर उनकी पूरी बात सुनने के बाद राजकुमार की तहरीर पर मामला भी दर्ज कर लिया। राजकुमार ने तहरीर में कहा कि उसने 6000 रुपए वापस कर दिए थे, 21 अक्टूबर को शाम चार बजे देवी नगला में आरोपी ने गाली गलौज करते हुए धमकी भी दी। वहीं इस पूरे प्रकरण को लेकर एसपी सिटी मृगांक शेखर पाठक ने मीडिया को बताया कि राजकुमार ने अपने रिश्तेदार से रुपए उधार लिए थे। राजकुमार पैसे नहीं लौटा सका, इसी के बाद रिश्तेदार ने उसे धमकी दे डाली। फिलहाल इस मामले में मुकदमा पंजीकृत कर आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है। इसके साथ ही बयान के आधार पर इस मामले में सूदखोरी की भी धारा जोड़ी गई है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। बाकी यूपी की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Bharat Express उत्तर प्रदेश। नमस्कार।